आप सभी लोगों को ऑपरेशन ब्लू स्टार के बारे में पता होगा। एक से आठ जून के बीच में 1984 को पंजाब के अमृतसर के दरबार साहिब में भिंडरवाला और उसके समर्थक छिपे हुए थे। उनको बाहर निकालने के लिए ही ऑपरेशन ब्लू स्टार चलाया गया था। इस ऑपरेशन को हेड करने वाले महावीर चक्र सम्मानित जनरल ए एस वैद्य थे, जिनकी 1986 में दो साल के बाद में Paramjit Singh Panjwar के द्वारा हत्या कर दी जाती है। ये Paramjit Singh Panjwar जो है वो खालिस्तान कमांडो फोर्स का चीफ रहता है और 1990 के अंदर ये एक घटना को अंजाम देकर पाकिस्तान चला जाता है। उसके बाद से इसका कोई भी अता और पता नहीं था। रिसेंटली न्यूज़पेपर के अंदर जो है वो इसकी एक फ़ोटो रिलीज़ की जाती है। अभी तक इंडियन मीडिया हो या फिर खुफिया विभाग हो, उनके पास में केवल दो ही पिक्चर्स अवेलेबल है। ये दो पिक्चर्स आज से 33 साल पहले की है और यही फ़ोटोज़ जो है, ये अब तक अवेलेबल थी। ये जो पिक्चर आप लोग देख रहे हैं, ये रिसेंटली ऑस्ट्रेलियन मीडिया के द्वारा ट्वीट की गई और ये बताया गया कि Paramjit Singh Panjwar जो है, इसकी हत्या कर दी गई है सुबह छह बजे। जब ये सुबह मॉर्निंग वॉक के ऊपर निकला था तो दो बाइकर्स आए जो कि नकाबपोश थे, उनके द्वारा गन शॉट चलाए गए और Paramjit Singh Panjwar जो है, इसकी हत्या कर दी गई थी। ये जो व्यक्ति था, ये 1990 से ही भारत से फरार था और 1990 के अंदर इसने एक ज़बरदस्त, यानी कि बहुत खतरनाक घटना जो है उसको अंजाम दिया था और उसके बाद ये पंजाब पंजाब से निकलकर कहाँ चला गया? पाकिस्तान के अंदर चला गया था। तो सबसे पहले हम लोग इसी के बारे में जान लेते हैं कि ये व्यक्ति कौन था। Paramjit Singh Panjwar जो है, इसका जन्म 21 अप्रैल 1960 को हुआ था। कश्मीर सिंह इसके फादर थे और इसका जो जन्म है वो तरन तारण डिस्ट्रिक्ट के अंदर हुआ था, पंजाब के अंदर। ये जो डिस्ट्रिक्ट आप लोग देख रहे हैं, ये काफ़ी ज़्यादा जो है वो न्यूज़ के अंदर रहता है और बहुत सारे लोग जो है वो तरन तारण डिस्ट्रिक्ट से आते हैं। जैसे अभी हम लोग बब्बर खालसा इंटरनेशनल के जो चीफ थे वधवा सिंह बब्बर, ये भी जो था वो तरन तारण डिस्ट्रिक्ट से ही था, जो कि एक हिट लिस्ट के अंदर था। आपकी जानकारी में बता दूँ कि यूनियन होम मिनिस्ट्री के द्वारा 2020 के अंदर एक लिस्ट जारी की गई थी, जिसके अंदर नाइन टेररिस्ट जो थे वो शामिल थे। उसके अंदर आठवें नंबर पर Paramjit Singh Panjwar जो था, ये भी शामिल था। और इसमें बब्बर खालसा इंटरनेशनल का जो हेड था, वधवा सिंह बब्बर, ये भी इस जो टेररिस्ट लिस्ट के अंदर शामिल था। मतलब ये मोस्ट वांटेड लिस्ट के अंदर शामिल थे और अब जाकर जो है वो Paramjit Singh Panjwar की हत्या कर दी जाती है। हत्या के पीछे कौन है, ये तो अभी तक जो है वो पता नहीं लगा है, लेकिन ये मोस्ट वांटेड जो है वो मारा जा चुका है। देखिए, ऑपरेशन ब्लू स्टार जो कि एक से लेकर 8 जून 1984 को चलाया गया था, इस समय इसको लीड करने वाले जनरल वैद्य थे और इनकी हत्या जो है वो पुणे के अंदर कर दी थी परमजीत सिंह ने। तो ये बेसिकली मोस्ट वांटेड था और वैद्य ने ऑपरेशन ब्लू स्टार को लीड भी किया था। 10 अगस्त 1986 को पुणे के अंदर खालिस्तान, खालिस्तानियों ने गोलियाँ बरसाई और उनकी मौत हो गई और इसके पीछे Paramjit Singh Panjwar जो था इसका हाथ था। यही नहीं, ये बेसिकली एक कॉर्पोरेटिव बैंक के अंदर जॉब किया करता था, इसलिए इसने बैंक के जितनी भी रॉबरीज होती हैं उसको भी अंजाम दिया। जैसे पांच करोड़ सत्तर लाख की जो रॉबरी है वो परमजीत सिंह ने की थी पंजाब नेशनल बैंक में 1987 के अंदर।
परमजीत सिंह जो है, वो बेसिकली स्मगलर्स के साथ में कनेक्टेड रहता था और परमजीत पर सात हत्या और दो जो है वो टाडा के मामले भी इसके ऊपर दर्ज थे। यही नहीं, पाकिस्तान और इंडिया के बीच में जो वेपन्स की तस्करी होती थी, उसके अंदर भी ये Paramjit Singh Panjwar जो था, वो इसके अंदर शामिल हुआ करता था और पाकिस्तान से पंजाब के अंदर जो पैसा भिजवाया जाता था, उसमें भी ये जो है वो शामिल हुआ करता था। मतलब इसके ऊपर जो है वो बहुत सारे केस दर्ज थे। ये जो पिक्चर आप लोग देख रहे हैं, ये बेसिकली फ़ोटो है 1990s की, जिसमें चंडीगढ़ के एक पासपोर्ट ऑफ़िस के पास में ब्लास्ट हुआ। बेसिकली बम जो है, वो एक स्कूटर के अंदर रखा गया और इसमें चार लोग जख्मी भी हो गए थे। इसके पीछे भी Paramjit Singh Panjwar जो है, इसी का हाथ था। और जब ये ब्लास्ट हुआ तो इसी का इसी का केस जो है, वो परमजीत सिंह के ऊपर दर्ज हुआ। ये इतना बौखला गया था कि इसको भारत छोड़ना पड़ा और 1990 के अंदर ये पाकिस्तान के अंदर जाकर शरण लेता है और वहाँ पर पूरी तरीके से सीक्रेट तरीके से रहता है। किसी को कोई पता नहीं रहता है कि ये कहाँ चला गया है। अगर हम लोग इसके करतूतों के बारे में बात करें तो परमजीत सिंह ड्रग स्मगलिंग किया करता था, वेपन्स जो है वो सप्लाई किया करता था और यहाँ तक कि लूटपाट जो है उससे भी पीछे नहीं रहता था ये। तो परमजीत सिंह ड्रग स्मगलिंग के अलावा तस्करों, आतंकियों के बीच जो है वो एक मुख्य कड़ी का काम करता था, मतलब मीडिएटर के तौर पर यह काम किया करता था। 1995 में उसके खिलाफ रेड कॉर्नर नोटिस जो है वो भी जारी हो गया था कि भाई इसको मोस्ट वांटेड की लिस्ट में शामिल कर दिया गया था। यहाँ तक कि ये नकली करेंसी के लिए भी जो है वो काफ़ी फ़ेमस था कि भारत के अंदर खासतौर पर पंजाब स्टेट के अंदर ये नकली करेंसी जो है उसको सर्कुलेट किया करता था। रेडियो पाकिस्तान पर भारत के खिलाफ भड़काऊ प्रोग्राम जो थे वो इसने ऑर्गेनाइज करवाए थे और बैंक डकैतियाँ जो है वो भी इसके द्वारा करवाई गई थी। यहाँ पर आप लोग एक नाम देख रहे हैं, बलविंदर सिंह संधु। बलविंदर सिंह संधु जो है इनको शौर्य चक्र मिल चुका है अक्टूबर 2020 के अंदर और तरन तारन डिस्ट्रिक्ट पंजाब के अंदर जो है इस, इनका जो है वो मर्डर कर दिया गया था। ये जो है, ये बेसिकली टेररिज्म के अगेंस्ट जो है वो पंजाब के अंदर लड़ते हैं और इससे ही कहीं ना कहीं नाखुश था परमजीत सिंह पखवड़। तो ये इससे, इनसे जो है वो काफ़ी नाराज़ चल रहा था और उसके बाद में 2020 में जो है इनकी भी हत्या कर दी जाती है। इसके पीछे भी इसी का हाथ बताया जाता है। ये तीन फ़ोटो जो आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं, परमजीत सिंह पखवड़ जिसके बारे में मैंने आप लोगों को बता ही दिया है, वधवा सिंह जो है वो बब्बर खालसा इंटरनेशनल का जो है हेड रहता है और तीसरी फ़ोटो जो है वो लखबीर सिंह रोड़े की है। लखबीर सिंह रोड़े जो है वो बेसिकली Paramjit Singh Panjwar जो है इसका पूरा पूरा साथ दिया करता था पंजाब के अंदर टेररिज्म एक्टिविटीज़ को करने के लिए। तो ये तीन बड़े चेहरे जो है पंजाब के अंदर आतंकवाद के रहे हैं। देखिए, खालिस्तान मूवमेंट जो है जितना तेज गति से ये इंटरनेशनली जो है अभी चल रहा है, जैसे मान लीजिए कि हम लोग ऑस्ट्रेलिया के अंदर बात करें कि वहाँ पर एम्बेसी के बाहर भी जो है प्रदर्शन कर रहे हैं लोग, लंदन के अंदर भी जो है एम्बेसी के बाहर प्रदर्शन कर रहे हैं। और आप लोग को पता होगा कि अमृतपाल सिंह जो है जिसको रिसेंटली पकड़ा जा चुका है, उसको भी गुवाहाटी जेल के अंदर रखा गया है।
क्या आप लोग मुझसे एक लेक्चर लेना चाहते हैं जिसमें मैं आप लोगों को यह बताऊँगा कि आखिरकार अमृतपाल सिंह जो है, इसको गुवाहाटी के जेल के अंदर ही क्यों रखा गया है, इसके पीछे रीजंस क्या है? तो मुझे आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो Paramjit Singh Panjwar जो है, इसकी हत्या कर दी गई है लाहौर के अंदर, पाकिस्तान में सुबह छह बजे, और अब जो है, ये बिल्कुल बिल्कुल अच्छी तरीके से समाप्त हो चुका है। चलिए, सिद्धांत सर ने जो है वो आप लोगों के लिए एनसीईआरटी का कोर्स डिज़ाइन किया है 25 परसेंट डिस्काउंट आप लोगों को मिलेगा। अगर आप लोगों ने कोड यूज़ किया एनसीईआरटी, आप लोग मेरे टेलीग्राम को चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, Deepak Indora official study Glows आप लोगों के लिए बहुत ही बेहतरीन कंटेंट लेकर आता है, नॉलेज is power, ये हमारी टैगलाइन है। तो चलिए मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद, thank you, जय हिंद।